अनोखी तरकीब कोई बड़ी न छोटी चड़ियां देने के बाद विराट ने सब से कहा कि ये जादली चड़ियां हैं और जो चोर होगा उसकी चड़ी अपने आप एक अंगुल बढ़ जाएगी यह कहकर उसने सब को घर जाने को बोल दिया और कल आने को कहा रमेश जिसने चोरी की थी वो घर जाकर सोचने लगा कि कल उसकी चोरी पकली जाएगी उसने तुरंत लकड़ी एक अंगुल छोटी कर दी और आराम से सो गया अगले दिन विराट ने जब सारी चड़ियां देखी तो रमेश की चड़ी एक अंगुल छोटी निकली विराट की अनोखी तरकेट काम कर गई थी रमेश पकड़ा गया उसे अपने किये पर पस्तावा हुआ और उसने चोरी किया हुआ सारा सामान वापस कर दिया चोरी करना एक बूरी आदत है